गजब है भाया और भाया की माया, ये शब्द हमारे नहीं बल्कि गहलोत सरकार के खिलाफ लगातार मोर्चा खोलने वाले कांग्रेस के विधायक भरत सिंह कुंदनपुर के हैं। वहीं राजस्थान के मुद्दे पर दिल्ली में जो आला कमान के द्वारा एक बड़ी बैठक बुलाई जा रही थी उसको स्थगित कर दिया गया है। वहीं अशोक गहलोत ने एक बार फिर से सचिन पायलट ने जो मांग की थी, जो मुद्दे थे कि पेपर लीक के बाद में विद्यार्थियों को, छात्रों को मुआवजा दिया जाए, उस पर अशोक गहलोत का एक बड़ा बयान आया है। नमस्कार, thinQ360 में आपका स्वागत है। मैं हूं लोकेन्द्र किलाणौत और इन्हीं मुद्दों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक प्रदीप बीदावत। प्रदीप जी, क्या बात है कि गजब है भाया और भाया की माया, भरत सिंह कुंदनपुर का ऐसा कहना है।
उससे पहले राजेंद्र गुड्डा कह चुके, भाया रे भाया खूब खाया। ठीक है, तो आरोप भ्रष्टाचार इस बार मैं जैसे पहले कहता रहा हूं, इस बार लोकसभा चुनाव से पहले जो प्री बोर्ड है विधानसभा चुनाव, उसमें बड़ा मुद्दा होगा। प्रधानमंत्री narendra modi महीने के अंत में अजमेर में पेपर लीक और भ्रष्टाचार ये सबसे बड़े मुद्दे होंगे। भरत सिंह कुंदनपुर ने जो पत्र लिखा है उसमें उन्होंने अशोक गहलोत को उनका पहला बजट भाषण याद दिलाया है, जिसमें उन्होंने पूर्ववर्ती सरकार पे जो आरोप लगाए थे भ्रष्टाचार के, और उन्होंने कहा कि भ्रष्टाचार की ऐसी गंगा बही कि ईमानदार अधिकारी भी, ईमानदार लोग भी भ्रष्ट हो गए।
सभी ने हाथ धो लिए।
तो अब भरत सिंह ने उसे याद दिलाते हुए जो बारह में जो आयोजन होने वाला है, प्रमोद भाई के द्वारा एक आयोजन होने वाला है, उन्होंने एक बड़ा मंदिर बनाने में जो पैसा लगा है उसको लेके आरोप लगाए हैं, और उस विवाह, सामूहिक विवाह को लेके गिनीज बुक में दर्ज करवाने जैसे जो बातें हैं उसको लेके हाँ, भरत सिंह कुंदनपुर ने उस पर बड़ा आरोप लगाया।
प्रमोद भाया के द्वारा वो आयोजन, पांच लाख लोग खाना खाए।
खान मंत्री हैं प्रमोद जैन भाया और गोपालन मंत्री भी हैं।
ठीक बात है।
आपको बता दें कि रेवेन्यू का जो भी कलेक्शन है उसमें गायों के नाम पे भी सेस वसूला जाता, बड़ी राशि वसूली जाती है। और ऐसा कहा भी जा रहा है अशोक गहलोत सरकार की ओर से तो कम से कम ये दावा है कि उनकी ओर से जो पैसा दिया जा रहा है गो कल्याण के लिए वो पूर्ववर्ती सरकारों से कहीं ज्यादा है। यहाँ तक कि लंपी में जो डेथ हुई उसमें भी काफी पैसा दिया जा रहा है। परंतु जो डीएमएफटी का फंड है, चाहे डिस्ट्रिक्ट मिनरल जो फाउंडेशन ट्रस्ट जो है अलग अलग जिलों में उनसे जो काम होने चाहिए उनको लेके, या रेवेन्यू का जो कलेक्शन है उसको लेके भरत सिंह कुंदनपुर हमेशा मुखर रहे हैं। बजरी के खनन को लेके आरोप पूर्ववर्ती सरकारों पे भी लगे और गहलोत सरकार में भी ये आरोप लगे हैं। और ऐसा बताया जा रहा है कि बजरी खनन को लेकर एक ठेका किसी जिस कंपनी को देने की बात है वो एक बड़े कांग्रेस नेता से उनका जुड़ाव बताया जा रहा है जो आलाकमान के काफी नजदीक हैं। अशोक गहलोत ने जो बैठक वाली बात जो दिल्ली में प्रस्तावित थी सचिन पायलट, तो कहा जा रहा है rahul gandhi उस बैठक में मौजूद नहीं हो पा रहे हैं, लिहाजा वो बैठक आगे स्थगित की गई है।
ठीक बात।
अब ये कुल मिला के क्लियर हो चुका है कि अशोक गहलोत जो है वो इसको 30 तारीख तक होने नहीं देना चाहते। अशोक गहलोत ये स्थगन होने के बाद दो दिन का कार्यक्रम बना है दिल्ली का, नीति आयोग की बैठक है और उसके अलावा जो राजस्थान का जो हाउस है, राजस्थान भवन जो बन रहा है, उसका शिलान्यास करेंगे मुख्यमंत्री कल। तो ये क्लियर सा मैसेज आलाकमान को है कि
क्या लग रहा है कि इंतहा हो गई इंतजार की, जैसे तैसे उम्मीद बंधी थी कि अब सचिन पायलट को लेकर फैसला हो जाएगा, ये शामिल होंगे, वो शामिल होंगे, सभी दिग्गजों को बुलाया गया है, सचिन पायलट के भी शामिल होने की संभावनाएं बन रही थी, बहुत बड़े फैसले लिए जाएंगे, बोल्ड फैसले लिए।
देखिए, परीक्षा वाली बात आप कह रहे हो या इंतजार वाली बात कह रहे हो, वो तो लगता नहीं, निर्णय लगभग हो चुका है अशोक गहलोत की ओर से, क्योंकि कल जो इस्तेमाल किया शब्द बौद्धिक दिवालियापन जो शब्द,
गहलोत तो एकमात्र व्यक्ति हैं क्या जो कांग्रेस में निर्णय लेते हैं या फिर उनका निर्णय अंतिम होता है, उनका डिसीजन फाइनल होता है?
देखिए वो प्रभावित,
फिर उसके बाद में ऐसा माहौल क्यों बनाया जाता है कि आला कमान मीटिंग ले रहा है, मल्लिकार्जुन खड़गे होंगे, उसमें रणदीप सुरजेवाला होंगे, केसी वेणुगोपाल होंगे, गांधी परिवार से कोई होगा।
ये सब सीधे तौर पे अभी तक का जो निर्णय है, अभी तक के जो प्रोसेस रहा है, उसमें साफ नजर आता है कि
वो टर्म जो यूज किया जाता है वो ठीक है, एआईसीसी की जगह AIGC, all India Gehlot Congress.
नहीं, ऑल इंडिया वाले मामले में तो नहीं, लेकिन कल खास करके राजस्थान में क्योंकि अशोक गहलोत के दावा छोड़ने के बाद मल्लिकार्जुन खड़गे राष्ट्रीय अध्यक्ष बने, तो मल्लिकार्जुन खड़गे दूसरी चॉइस थी गांधी परिवार की, पहली चॉइस अशोक गहलोत रहे। अहमद पटेल के समय में अशोक गहलोत आलाकमान के खास लोगों में थे और अब तो और भी खास है अहमद पटेल, जब से राजनीतिक जो सलाहकार हुआ करते थे श्रीमती sonia gandhi के, उनके नहीं रहने के बाद अशोक गहलोत का पद निश्चित तौर पर बढ़ा है और उनका जो मैनेजमेंट है वो एक जो सामने दिख रहा है और एक जो अंदर चल रहा है, दोनों चीजें। सचिन पायलट जो है वो अब लगता है कि जो 30 तारीख है उस तक इंतजार करवाया जाएगा और उनका जो 30 तारीख के बाद क्या फैसला, क्या एक्ट होता है, उसके बाद सीधा सा है कि वे बैठक टाली जाए और उनको अपना निर्णय लेने दिया जाए।
कोई
तो कांग्रेस को यह कहने का हो जाए कि हमने उन्हें नहीं निकाला, वो ही बागी हो गई। अभी तक की जो गुंजाइश दिख रही है उसमें तो ये लगता है निश्चित तौर पे।
कोई दिल्ली जाए या नहीं जाए, अशोक गहलोत तो दिल्ली जा रहे हैं।
हाँ, वो ये कहने को है भाई आलाकमान ने बैठक स्थगित की है, हमारा तो पूर्ववर्ती कार्यक्रम था, हम तो 2 दिन रुक के गए हैं। ठीक है, चूंकि सरकार प्रतिनिधि के नाते नीति आयोग की बैठक है, सीएम बता रहे हैं उसमें शामिल होंगे। उसके अलावा जो राजस्थान भवन का शिलान्यास करना है जो, तो सीएम वहां 2 दिन के कार्यक्रम पे दिल्ली हैं, तो ये है भ्रष्टाचार वाला जो है उसको लेके कल जो बयान आया वो उन्होंने कहा कि भाई पेपर लीक में मुआवजा दिया जाए, किस बात का मुआवजा दिया जाए इसे
जी। हम्म। गुजरात में पंद्रह पेपर आउट हो गए होंगे, यूपी में पच्चीस हो गए होंगे, ऐसे उदाहरणों से उन्होंने अपनी बात को क्लियर किया और इस तरह की जो दिवालियापन की हम्म।
नहीं, ये तो पहले भी कहते रहे, लेकिन कल जो कल जो शब्द यूज किया बौद्धिक जो है ना वो दिवालियापन शब्द जो था, तो निश्चित तौर पे सचिन पायलट को अब क्लियर किया जा रहा है उनकी ओर से कि मेरा रुख रुख क्लियर है और आपको यहाँ से चले जाना चाहिए।
हम्म। दिवालियापन। हम्म। प्रदीप जी, बातें समझ नहीं आ रही हैं, यहाँ कहीं ना कहीं राजस्थान की जनता है या फिर राजनीति को समझने वाले लोग।
देखिए, आप अगर नहीं समझना चाह रहे या कोई नहीं समझना चाह रहा वो बात
नहीं नहीं, अब आप देखिए, एक नई, एक इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट अब चर्चा में है कि पीसीसी चीफ सचिन पायलट और किसी जाट फेस को उप मुख्यमंत्री का जो फॉर्मूला है, डिप्टी सीएम का फॉर्मूला है, फिर एक ऐसा फॉर्मूला चर्चा में आ जाता है, फिर लोगों को लगता है कि नहीं नहीं अभी तो बने रहेंगे, अभी कांग्रेस में ही है, अभी कुछ नहीं बहा, ज्यादा पानी नहीं बहा है, एडजस्ट किया जाएगा, समझाया जाएगा।
जी। शाहिद की खबर थी कल इंडियन एक्सप्रेस में, हमने पढ़ी है वो कि भी एक इलेक्शन में इस हिसाब से जाया जाए कि पीसीसी चीफ सचिन पायलट को बनाया जाए, जाट को डिप्टी सीएम बनाया जाए और अशोक गहलोत मुख्यमंत्री बने रहें।
जी जी। हम्म। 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 हम्म।
तब बात आई कि सचिन पायलट अपने मुद्दों से हटेंगे नहीं, वो इतना आगे बढ़ चुके हैं।
हम्म। फॉर्मूला सुझा कौन रहा है, किसे सुझा रहा है, उसका इंप्लीमेंटेशन कैसे होगा?
तो उसमें भी एक फॉर्मूला, उसमें भी एक फॉर्मूला, ये तो चूंकि इंटरनल वो अपने सोर्स क्यों बताएंगे, लेकिन इंटरनल बात जो है तो जब बात बाहर आ गई, मीडिया में आ गई, तो क्या ही इंटरनल रही।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
दूसरा एक ये आया कि सचिन पायलट अपने मुद्दों से परे नहीं जाएंगे, जिस तरह से उन्होंने कह दिया युवाओं के छालों, पैरों के छालों की कसम, उसके लिए भी उस फॉर्मूले में एक जगह दी गई है कि जो पूर्ववर्ती सरकार में जो घोटाले हुए हैं उनके लिए एक कमेटी या कमीशन कांग्रेस के नेताओं का बन जाएगा, तो सचिन पायलट के लिए कहने को भी हो जाए।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। कमेटी तो उससे पहले भी बहुत बन चुकी है, एक कमेटी दिल्ली से भी आती है राजस्थान में।
हाँ, लेकिन लेकिन इस बात पे अगर सचिन पायलट राजी होते हैं तो उन्हें कहने को हो जाएगा कि आला कमान ने उनकी बात सुनी है और सरकार भी ये कार्रवाई कर रही है। कमीशन आयोग बैठ सकता है। आप देखिए जस्टिस जस्टिस चोपड़ा आयोग बना था, माथुर आयोग बना है, कोकजे आयोग भी राजस्थान में काफी चर्चा में रहा था जैन मुनि कांड में।
हम्म। हम्म।
तो मुझे एक कवि है संपत सरल, सटायरिस्ट है, उनकी एक बहुत जबरदस्त लाइन याद आती है।
हम्म।
वो ये कहते हैं कि भारत में कोई भी जांच आयोग अंतिम निष्कर्ष शून्य में शून्य का योग।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हो सकता है कि सचिन पायलट की जो जो
हम्म। हम्म।
उत्साही जो घोषणाएं थी उस पर एक आयोग अगर ये सेटअप होता है तो, लेकिन मुझे लगता है कि अशोक गहलोत इस मूड में है नहीं।
हम्म।
लेकिन अगर आलाकमान अपना निर्णय अपने हिसाब से लेता है और वो चाहता है कि 2000 का 2023 का इलेक्शन मिलकर लड़ा जाए, तो फिर इस फॉर्मूले पे जाया जा सकता है।
हम्म। हम्म। तो अब वापस किस तरह की संभावना आप कह रहे हैं कि तीस तारीख तक किस तरह की कोई मीटिंग अशोक
राहुल गांधी पे डिपेंड करता है, priyanka gandhi पे डिपेंड करता है, sonia gandhi पे डिपेंड करता है, क्योंकि उनके बिना अगर मीटिंग हो रही है तो मैं कल भी आपको कहा था कि फैसला वहीं से आएगा।
हम्म।
आप ये देखिए कि मल्लिकार्जुन खड़गे जो है वो एक रिपोर्ट दे चुके हैं, महेश जोशी जिनके खिलाफ आज एक युवक पैसे मांगते हुए पीसीसी के बाहर बैठा है कि साहब मैं पैसे मांगता हूं मेरे पैसे नहीं लौटा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
इससे पहले एक युवक उनका नाम लिख के एक व्यक्ति जो आदिवासी समुदाय का व्यक्ति था वो सुसाइड कर गया और मतलब कार्रवाई क्या हुई?
हम्म।
आप ये देखिए कि होटल बन रहा था वहां पे, जमीन गैर मुमकिन जमीन पे, और वो एक बड़ा खेल है, इसको समझने की जरूरत है।
देखिए, उस फॉर्मूले पर आपका क्या कहना है? Ashok Gehlot CM, Sachin Pilot PCC chief, कोई Jat face deputy CM, कैसा है?
deputy CM, एक बात और चल रही है, एक बात और चल रही है कि अगर सचिन पायलट कोई पद नहीं लेना चाहते और पार्टी के साथ रहना चाहते हैं तो इस तरह की जांच आयोग या इस तरह का एक सेटअप बनाया जाए जिसमें आला कमान का वो चेहरा उसे लीड करे और सीपी जोशी को प्रदेशाध्यक्ष बनाया जाए, जो कि 2008 के चुनाव के वक्त प्रदेशाध्यक्ष थे और उन्होंने प्रभावी रिजल्ट भी दिए थे। और सीपी जोशी और गहलोत खेमे के बीच पहले ठीक बाउंडिंग रही है, अभी बता रहे हैं थोड़ा सा कुछ मामला क्रिकेट वाले मामले के बाद थोड़ा सा कुछ बदलाव आया है।
हम्म, गड़बड़ नहीं, अगर उस फॉर्मूले को लागू किया जाता है तो govind singh dotasra की विदाई यहाँ से तय है।
नहीं, डिप्टी सीएम बन सकते हैं govind singh dotasra ashok gehlot के दूसरे जाट और कौन से चेहरे हैं जिन पे आप उनको उप मुख्य सचेतक है, उन्हें अभी फुलफिल मुख्य सचेतक तक का प्रमोट नहीं किया गया है।
दूसरे चेहरों पर भी महेंद्र चौधरी उप मुख्य सचेतक है, गहलोत के खास
डिप्टी सीएम एक बड़ी जिम्मेदारी होती है बेसिकली, अभी तक कैबिनेट मंत्री का दर्जा उनके पास
पर बड़ी जिम्मेदारी तो गहलोत खुद लेना चाहते हैं ना।
नहीं, वो अपने व्यक्ति को दिलाएंगे निश्चित तौर पे। सीएम अगर होता है तो आला कमान तय करेगा, तो वो अगर प्रदेशाध्यक्ष के तौर पे डोटासरा को हटाते हैं तो उन्हें एक पोर्टफोलियो तो देना पड़ेगा, क्योंकि उन्होंने मेहनत की है जैसे भी रही है, उन्होंने आला कमान के अनुसार पद लिया और ऐसे दौर में लिया जब कांग्रेस दो फाड़ हो रही थी।
हम्म, हम्म। नहीं, लेकिन अशोक गहलोत इस फॉर्मूले के लिए कैसे तैयार होंगे? वो तो सचिन पायलट को बिल्कुल भी, अगर वो पीसीसी चीफ रहेंगे तो उनके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा। टिकट वितरण एक सबसे बड़ा मुद्दा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
पिछली बार जैसा कि हुआ, टिकट वितरण को लेकर आपस में नेता आमने सामने हुए, अपने चहेतों को टिकट दिलवाने का जो एक ट्रेंड है, अपने लोगों को टिकट दिलवाने का एक ट्रेंड है, फिर से कोई इस तरह का कॉन्फ्लिक्ट खड़ा हो तो शायद अशोक गहलोत इस तरह के फॉर्मूले को किसी भी सूरत में एक्सेप्ट
हाँ, तो ये फॉर्मूले अभी कयास हैं, अगर जब तक आला कमान इनकी घोषणा नहीं करे तब तक इन्हें कयास ही कहा जाएगा।
हम्म।
मीडिया में बातें आ रही हैं, कुछ सोर्स बता रहे हैं, लेकिन अब आला कमान के जो पांच लोग मीटिंग ले रहे हैं उसके बाद जो तीन लोग तय करेंगे क्या निर्णय होगा कि ये पेपर आ गया, पेपर चेक करने वाले तो वो होंगे, प्रोसीडिंग्स देखेंगे कौन क्या बोला और क्या क्या नहीं बोला, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है राजनीति में।
हम्म। हम्म। जी।
तो ये सारा अब उसका रिजल्ट क्या रहेगा उस पर यार अशोक गहलोत तो क्यों चाहेंगे, और वो चाह ही नहीं रहे हैं, उनके लगातार जिस तरह से जिस तरह से वो बैटिंग कर रहे हैं, जिस तरह से जादू दिखा रहे हैं एक के बाद एक, तो वो सचिन पायलट को क्यों आगे बढ़ाएंगे।
हम्म। हम्म। क्या लगता है कि तीस तारीख तक ये आला कमान की बैठक फिर से होनी नहीं?
आला कमान के सारे लोग जितने अशोक गहलोत के खास रहे हैं, महेश जोशी, शांति धारीवाल, धर्मेंद्र राठौड़, सभी लोग बयान दे चुके सचिन पायलट के उसके अगेंस्ट।
हम्म।
अब गहलोत ने फिर ये कहा कि ये मीडिया का बनाया हुआ, और उसके तुरंत बाद उन्होंने ये कह दिया कि बौद्धिक बौद्धिक दिवालियापन है।
बौद्धिक दिवालियापन। हम्म।
तो ये तो देखिए कि बच्चा जब फीस दे के आता है तो अगर अपन सिविल प्रक्रिया संहिता समझें कि उस, और इसको टॉर्ट्स अगर माने कि ये एक आपराधिक दुष्कृति है जिसके कारण ये व्यक्ति को ये एश्योर किया गया था कि तुम्हारा इतनी तारीख को पेपर होगा, उसके लिए उसने पैसा खर्च किया है और वो उस व्यवस्था के कारण खराब हुआ है पेपर, तो क्यों नहीं रियम्बर्स करना चाहिए पैसा।
हम्म।
अशोक गहलोत जो कि जनहित की योजनाएं लाते रहे हैं, पब्लिक के नुकसान को लेकर खासे कंसर्न रहे हैं, कथित तौर पे उन्होंने संजीवनी वाले मामले में भी कहा, जो ट्वीट किया गया उसके बाद में कि भाई ये इस तरह का वो है, मानसिक दिवालियापन है, बौद्धिक दिवालियापन है, तो उसके बाद कुछ लोग नीचे लिख रहे हैं कि जब आप कांग्रेस के विधायकों को जो ये दावा है आपकी ओर से कि वो पैसा लेके आए हैं, और जब बीजेपी को वो पैसा लौटाने के लिए कह रहे हैं कि हम एआईसीसी से दिला देंगे, तो युवाओं को क्यों नहीं दिलाना चाह रहे आप पैसे? तो ये कई सारी चीजें आ रही है, लेकिन मोटे मोटे तौर पे यह है कि इस बार विधानसभा चुनाव बिना पेपर लीक और भ्रष्टाचार के मुद्दे के नहीं लड़ा जाएगा।
उस मुद्दे को सचिन पायलट ने बहुत अच्छी तरह से लपक लिया है। क्या लगता है कि बहुत बेनिफिशियरी रहे?
बीजेपी बीजेपी उस पर हमलावर है। बीजेपी पर प्रदेश अध्यक्ष 50 परसेंट सीएम की बात कह चुके, उसके अलावा कई सारी चीजें हैं तो वो चल रही है। देखो आप, और भ्रष्टाचार पे बीजेपी गजेंद्र सिंह शेखावत कल बाड़मेर में थे, प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी बाड़मेर में थे, एक बार फिर से वो मुद्दा उठा है भ्रष्टाचार वाला, और बीजेपी लगातार उस मुद्दे को लिए हुए चल रही है।
अजमेर में एक बड़ी जनसभा है, narendra modi उस मुद्दे को शायद कोई मार्केबल कोट वहां पर मिल रहे हैं, ये एक बड़ी संभावना बन रही है।
बड़ी जनसभा हो रही, बिल्कुल एग्जैक्टली जी।
तो बहुत सारे मुद्दों पर आज वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक प्रदीप बीदावत के साथ में हमने चर्चा की। कल जैसे ही राजस्थान की सियासत का मौसम बदलेगा, नए मुद्दे जुड़ेंगे, आपके साथ चर्चा में फिर जुड़ेंगे। राजस्थान से जुड़े तमाम मुद्दों को जानने और समझने के लिए जुड़े रहिए thinQ360 के साथ। धन्यवाद।